Welcome back to the channel everyone. तो आज भी मैं आप लोग के लिए एक से एक न्यूज़ लेकर आया हूँ क्रिएटर्स की तरफ से। तो फटाफट से वीडियो को कर दो लाइक, तोड़ दो लाइक बटन को, वीडियो को शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और INSTAGRAM पे फॉलो नहीं किए ये रही आईडी कर लो, वहां पर भी मैं काफी अपडेट देते रहता हूँ। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस, जो सबसे पहली न्यूज़ आ रही है वो आ रही है aamir arab की तरफ से। जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले भी बता चुका हूँ कि aamir arab के INSTAGRAM के अकाउंट को जो है बार बार हैक किया जाता है। दो बार हो चुका है कुछ और अभी वापस ही हुआ, जी हाँ, जिससे रिलेटेड aamir arab ने फिर से कुछ स्टोरीज पोस्ट किए हैं। आइए देखते हैं। सबसे पहली स्टोरी में उन्होंने कहा गाइज मेरा अकाउंट हैक हो रहा है। फिर अगली स्टोरी में कहा गाइज मेरा अकाउंट हैक हो गया था बट नाउ ऑल फाइन अल्हम्दुलिल्लाह, hashtag thank you so much guys, जलो मत बराबरी करो। अगली न्यूज आती है purabi की तरफ से। हुआ कुछ ऐसा कि आज के दिन purabi ने ये वाली पोस्ट अपलोड की अपने INSTAGRAM पे, जिसके नीचे किसी हेटर ने गाली दिया और उस पर रिप्लाई करते हुए purabi ने कहा ओह खुद के बारे में यहाँ जिक्र मत कर। और उसके बाद जो है ये हेटर को काफी सारी गालियां पड़ रही थी purabi के फैंस की तरफ से। तो फिर purabi ने वापस से रिप्लाई करते हुए कहा पता लग गई औकात, यहाँ मेरे साथ बोलने वाले भी है, अपने स्टैंडर्ड्स अपने घर पे रखो, मेरे पास मेरी फैमिली है सपोर्ट करने के लिए। गाइस अगली न्यूज आती है विनोद की तरफ से। मतलब भाई इसको इतना ट्रेंडिंग में लाया गया, इतना ट्रेंडिंग में कि वो ट्विटर पर ट्रेंड कर रहा था। जी हाँ, डिस्प्ले पर आप लोग देख सकते हैं हैशटैग विनोद ट्रेंडिंग पे था। और तो और फाउंडर ऑफ विनोद यानी कि स्ले पॉइंट, उन्होंने अपनी स्टोरी के जरिए जो है दिल से बुरा लगता है भाई वाले की एक वीडियो शेयर की है। आइए देखते हैं।
भाई जितने लोग भी मेरे वीडियो में comment करके बोल रहे हैं विनोद विनोद, मैं उन सबको बोलना चाहता हूँ, सबको एक साथ बोलना चाहता हूँ भाई यार, दिल से बोलता हूँ भाई, समझ के बोल रहा हूँ, सबको एक साथ रिप्लाई कर रहा हूँ। विनोद।
और तो और स्ले पॉइंट ने वीडियो के नीचे comment करते हुए कहा देवराज भाई ने बोल दिया विनोद तो विनोद, और नीचे रिप्लाई में भी विनोद विनोद, दिल से बुरा लगता है भाई। गाइस अगली न्यूज आती है carryminati की तरफ से। हुआ कुछ ऐसा कि कैरी ने ये वाली पोस्ट अपलोड किए थे जिसके नीचे किसी ने उनको comment करते हुए इल्यूमिनाटी कहा। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं उसने कहा इल्यूमिनाटी छोड़ दे ब्रो। उस पर carryminati ने कहा फिर कौन सी गैंग में शामिल होगा। गाइस अगली न्यूज आती है hasnain 07, आस खान और bhavin की तरफ से। तो ये तीनों भी जो है ट्रैवलिंग कर रहे हैं। जी हाँ, हसनैन और आस खान जा रहे हैं लखनऊ और bhavin गए हैं चंडीगढ़। अब कमिंग सून के साथ साथ जब भी कोई ट्रैवलिंग करता है ना, तब भी मुझे यही लगता है कि सॉन्ग आएगा, और हो भी सकता है क्योंकि ऐसे टाइम ये लोग ट्रैवल कर रहे हैं, तो पॉसिबल है कि कोई ना कोई प्रोजेक्ट आ सकता है हसनैन, आस खान और bhavin की भी तरफ से।
मार साले का खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़।
हसनैन का तो बोल नहीं सकता हूँ कि पक्का सॉन्ग आएगा या नहीं या कोई प्रोजेक्ट, लेकिन हाँ bhavin का ये बोल सकता हूँ कि अगर कहीं bhavin जाते हैं तो सॉन्ग जरूर लेकर आते हैं।
ओ भाई मारो मुझे मारो।
गाइस अगली न्यूज आती है अमित भड़ाना की तरफ से। तो ये जो है 20 मिलियन सब्सक्राइबर्स पे सॉन्ग लाने वाले थे, तो उसी को लेके उन्होंने अपडेट देते हुए कहा 20 मिलियन सॉन्ग, थोड़ा इंतजार और सबर का फल मीठा। और तो और उन्होंने वीडियो पे भी अपडेट देते हुए कहा वीडियो कहाँ है क्वेश्चन मार्क, मैं बता देता हूँ अगला क्या आएगा कुछ नहीं पता, आगे क्या होगा नहीं बता सकता अभी, बिना रुके एक एक मिनट लगा हुआ हूँ, आंखें खोल कर सोता हूँ। गाइस अगली न्यूज आती है adnaan 07 की तरफ से। तो आज है अदनान का बर्थडे, तो आइए सेलिब्रेशन के समय की कुछ क्लिप्स देख लेते हैं।
और तो और गाइज अदनान को इतना प्यार मिला कि अदनान जो है थोड़ा इमोशनल हो गए थे। आइए वो स्टोरी देखते हैं।
Thank you so much everyone, love you all.
और तो और गाइज आज जो है अदनान ने ये वाली पोस्ट अपलोड की है जिसके नीचे कैप्शन में काफी कुछ लिखा है। तो आइए मैं आप लोगों को शॉर्ट में सिर्फ इंपॉर्टेंट चीजें बता देता हूँ। तो इसमें लिखा यह है कि मैं अभी तक हेल्दी हूँ, इतने सारे डेंजरस हादसों के बाद भी जब इतने हेटर्स मुझे डिफेम करना चाहते थे, वही इतने मिलियंस में लवर्स है जिस वजह से मैं एक स्टार की तरह शाइन करता हूँ। एक तरीके से यहाँ पर जो है अदनान ने अपने हेटर्स को रिप्लाई दिए हैं। दूसरी चीज, मैं मेरे वर्ल्ड के सबसे अच्छे पेरेंट्स को थैंक यू बोलना चाहता हूँ, और तो और अब्दुल और मेरी बहन को भी। आप लोगों का सारा दर्द मुझ पर आ जाए, मुझे हर एक चीज याद है जिससे हम गुजरे हैं, पर जब तक जिंदा हूँ आप लोगों की जिंदगी बेस्ट बना दूंगा। तीसरी चीज, मेरे फ्रेंड्स और कुछ रिलेटिव्स जिन्होंने मुझे हमेशा सपोर्ट किया। मैंने किसी से उम्मीद तो नहीं रखा था, पर फिर भी यहाँ बहुत डिफरेंट फेसेस थे। Thank you team 07 members और फ्रेंड्स, और उनको भी जो मेरी खुशी में तो शामिल नहीं हुए पर बुरे वक्त में सबसे पहले खड़े थे। और मेरे फैंस, मेरी फैमिली और हर एक इंसान जिन्होंने मुझे डिजिटल स्टार बनाया। कल रात आप लोगों के वीडियोस ने मुझे रुला दिया, मेरे आंसू नहीं रुक रहे थे। ऐसी फीलिंग मुझे पहली बार आई थी, पर ये खुशी के आंसू थे। आप लोगों के लिए दिल से रिस्पेक्ट है। तो ये थी अदनान की कुछ कही हुई बातें जो कि मैंने आप लोगों को शॉर्ट में समझा दिया। गाइस अगली न्यूज आती है joker की तरफ से। तो लगता है इसकी तरफ से भी बहुत जल्द कुछ तो स्पेशल आने वाला है, क्योंकि उसने स्टोरी पोस्ट किया है जिसमें लिखा है ट्रेनिंग चालू है, आफ्टर वन मंथ कुछ आने वाला है सबके लिए। गाइस अगली न्यूज आती है बादशाह की तरफ से। तो ये जो है फेक फॉलोअर्स के केस में मुंबई आया है। जी हाँ, जिससे रिलेटेड मैं अभी आप लोगों को सारी जानकारी दूंगा, लेकिन आइए सबसे पहले वो वीडियो देख लेते हैं जब उनको ले जाया जा रहा था।
Badshah, would you like to comment something? Excuse me. Would you comment something, Badshah?
और तो और जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं काफी सारे न्यूज आर्टिकल्स ने इसे कवर किया है। और ये रही कुछ डिटेल्स। रैपर बादशाह मुंबई आए हैं फेक फॉलोअर्स के केस में, क्राइम ब्रांच इंटेरोगेशन कर रही है उनसे। और जो मैंने आप लोगों को वीडियो बताया था उस समय उनको इंटेरोगेशन के लिए ले जा रहे थे। फेक फॉलोअर्स के रैकेट में बॉलीवुड का फेमस रैपर बादशाह पे शक किया गया है। INSTAGRAM पे फेक फॉलोअर्स और व्यूज खरीदने के जुर्म में गुनहगार ठहराया गया है। आज वो मुंबई क्राइम ब्रांच पहुंचे हैं इन्वेस्टिगेशन के लिए। पुलिस ने आज बादशाह को क्राइम ब्रांच में बुलाया था इंटेरोगेट करने के लिए सोशल मीडिया पे फेक फॉलोअर्स लेने के सिलसिले में। और उसी टाइम मुंबई पुलिस ने इसी केस पे और 20 से ज्यादा स्टार्स के स्टेटमेंट भी ले लिए। इस इंटेरोगेशन में बड़ी पर्सनालिटीज जैसे कि प्रियंका चोपड़ा और दीपिका भी है। मुंबई पुलिस इन पर भी क्वेश्चन कर सकती है, पर अभी तक इनमें से किसी से भी क्वेश्चन नहीं किया गया है। और अहम बात, इस केस में 100 फिल्म स्टार्स पुलिस के निशाने पे है। गाइस अगली न्यूज आती है faizal siddiqui की तरफ से। जैसे कि आप सबको पता होगा कि एक दो वीडियो पहले मैंने आप लोग को फैजल की ये वाली फोटो बताया था जो कि उन्होंने पोस्ट किए थे और उसके नीचे लिखा था कि कुछ तो स्पेशल आने वाला है। तो जी हाँ, उनकी तरफ से सॉन्ग आ रहा है। यहाँ पर टेली चक्कर की तरफ से एक आर्टिकल आया है जिसमें लिखा है Faizal Siddiqui and Shrutika music video by DS Creations. और ये रही श्रुतिका जिसके 6 लाख से ज्यादा फॉलोअर्स है INSTAGRAM पे। तो इसमें लिखा यह है कि फैजल की तरफ से जो न्यू सॉन्ग आने वाला है उसकी शूटिंग जो है लखनऊ में होगी थर्ड वीक ऑफ अगस्त में। फैजल और श्रुतिका का जो म्यूजिक वीडियो आ रहा है उसका नाम है सॉरी। इसके जो डायरेक्टर है वो दिनेश ही है, जिनके बारे में मैंने आप लोग को कल वाली वीडियो में भी बताया था, जो कि सद्दू का भी सॉन्ग लाने वाले हैं। सो Let's see देखते हैं कब तक आता है। और तो गाइस फैजल के भाई यानी कि aamir siddiqui, उन्होंने ये स्टोरी पोस्ट की है जिसमें लिखा है congratulations my dear brother Saif for your new project, we are really proud of you guys, something big coming up real soon. लेकिन इस टाइम जो है कमिंग सून का मतलब सॉन्ग नहीं है। मैं आप लोग को बता दूं कि लगता है सैफ जिनको aamir siddiqui टैग किए थे वो कोई ऐप लॉन्च कर रहे हैं tiktok के जैसा, जिसका नाम tiktok ही है, बस के की जगह क्यू है। क्योंकि मैंने जब सैफ की स्टोरी चेक किया तो मुझे कुछ ये दिखाई दिया। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं TikTok download the app 15 August launching date coming very soon. तो पॉसिबल है कि शायद ये ऐप आने के बाद aamir siddiqui, फैजल ये सब जो है इसी ऐप पे आ जाए। और तो और गाइस जब tiktok से रिलेटेड बात निकली गई है तो मैं आप लोगों को बता दूं कि tiktok जो है अपना फर्स्ट टीवी ऐप लॉन्च कर रहा है। जी हाँ, जिससे रिलेटेड यहाँ पर दी वर्ज में आर्टिकल आया है, आइए देखते हैं। इसमें लिखा यह है कि tiktok अपना फर्स्ट टीवी ऐप लॉन्च कर रहा है टीवी डिवाइस अमेजॉन फायर पे, जिसका नाम है मोर ऑन tiktok. उस ऐप के पास क्यूरेटेड वीडियो प्लेलिस्ट और कंपाइलेशंस है मोबाइल के tiktok ऐप का। अमेजॉन के स्पोक पर्सन ने इस ईमेल को कंफर्म कर दिया है और इसमें जो है क्रिएटर्स के इंटरव्यू भी हो गए। और इसके साथ एक और कंटेंट है जो tiktok ऐप में एक मिनट की लिमिट थी, इसमें उससे ज्यादा की लिमिट है। और हमने सोचा है हम सारे कंटेंट्स को टीवी पे शो करेंगे ताकि वो नेचुरल तरीके से एक्सटेंड हो जाए। बिजनेस इनसाइडर के अकॉर्डिंग tiktok अभी एक्सपेरिमेंट कर रहा है ताकि वो देख सके कैसे मोबाइल का फॉर्मेट टीवी स्क्रीन पे चलेगा और इसमें किसी भी अकाउंट इन्फॉर्मेशन और लॉगिन वगैरह की जरूरत नहीं पड़ेगी और यूजर्स इसमें वीडियो अपलोड नहीं कर पाएंगे और कॉइन्स भी एक्सचेंज नहीं कर सकते और इसे फ्रीली यूज किया जा सकता है और इसमें कोई एड्स नहीं होगी। मोर ऑन tiktok ऐप अब अवेलेबल है via Fire TV devices US में। अगर यूजर सिर्फ बोलेगा Alexa open more on TikTok तो वो एक्टिवेट हो जाएगा। चलिए गाइस अब बात कर लेते हैं अचीवमेंट्स के बारे में। तो रकुल के हो गए हैं 15 मिलियन फॉलोअर्स ऑन INSTAGRAM, गरिमा के 1 मिलियन फॉलोअर्स ऑन टकाटक ऐप, भावेश के 5 लाख फॉलोअर्स ऑन INSTAGRAM, अमूल्या का स्नैपचैट हो गया है वेरीफाइड, रोहित के 1 लाख सब्सक्राइबर्स। बस गाइस आज का वीडियो यहीं पर खत्म होता है। पसंद आए तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो, INSTAGRAM पे फॉलो कर लो, ये रही आईडी। मिलते हैं अच्छे वीडियो के साथ। Thank you so much for watching, bye slap.
अबे साले।
जाते जाते एक वीडियो दिखाना चाहूंगा, अयान के साथ हुई फिर से नाइंसाफी।
थ्री। हेलो गाइस, तो आज हम लोग खाने वाले हैं ये तीन रसगुल्ले, मतलब ये भी एक चैलेंज ही है। तो सबसे पहले जो भी ये तीन रसगुल्ले खत्म करेगा उसको मिलेंगे ये पाँच सौ रुपए।
उसे मिलेंगे पाँच सौ।
सो लेट्स गेट स्टार्टेड। और ये मैं जीतने वाला हूँ hundred percent. Three two one go.
Wait a minute. Who are you?
तीन रसगुल्ले इतनी स्पीड में खाया गया, बच्चे के हिसाब से नहीं खेला गया है। Hashtag justice for Ayaan Zubair.